पुलिस ने दिल्ली NCR में लूट करने वाले दो बदमासों को गरफतार कर जेल भिज दिया है NCR छेतर में लूट की गटना को अंजाम देने वाले दो अभयकतों को पुलिस ने धर दभोचा साहिवाबाद को पुलिस को सुचना दी गई जिसके अनुसार ऑफिस से घर जाती हुए चार अग्यात लोगों द्वारा वादी की गाड़ी रुकवा कर असला देखा कर पांच लाख रुपे की लूट की थी गटना के बाद टीमों का गठन हुआ रवा संभावित इस्थानों की सिस्टी फुटेज चेकी है मुखबिर की मदद से गटना का सफरा नावर करते हुए सी फुटा रोड नियर दिली सीमा पुरी बॉर्डर सालीमार गार्डन साहिवाबाद से दो अविक्त वसीम इमरान को गटना में प्रियुक्त वो इस्कूटी के साथ पिछासी हजार रोपे साहिद गरफतार कर लिया पूस्ताच करने पर अबुक्त वतायन दोनों ने अपने साथी अस्पाक के कहने पर एक अन्य फरार साती के साथ मिलकर रात्री में ए बुलोक सालीमार गार्डन साहिवाबाद नाले के पीछे वाली गली में तमंचा दिखागा रोपेयों से भरा बैग लूट लिया बैग में कुल पांच लाग रोपे मिले ते जिसको पांचों ने बांट लिया गठना की पूरी योजन आसपाक की थी बरामद स्कूटी से गठना में पहले दिन रेकी की है दोनों के हिस्से में 80,000 रोपे आए बाकी पैसे साथी के पास हैं जो दोनों के हिस्से में उनसे जो रोपे बरामद हुए वाल लूट के पैसे यह रता बाकी दोनों ने मोज मस् जिसमें के तरीवन पांच लाग लोग उसमें तत्काली टीमों को गठन कर दिया गया था ट्रांसेंटन्स जोन की स्वाट टीम को भी लगाया गया था तो इसमें फैंगली हमने दो लोग गिरफतार कर लिये हैं जिनके नाम है वसीम और इम्रान इन्होंने पूश्टाज पर इन लोगों ने दो दिन रेकी करी ती गठना है यह नो और दस तरीको भी रेकी करने आए तो एस एरिया में एक स्कूटी का इस्तमाल किया था रेकी में जो कि स्कूटी हमने अर्श्फार्ट वसीम से बरामत करी और तमंचा वी वसीम के साथ बराबत हुआ है नो ने बताया ने लोग रहने वाले है लुटार इनको पता था जानने वाले लोग थे इनके बीच में पताथा कि इनके पास बिजनेस है जहां से जब भी आते हैं तो पैसा लेकर आपका क्या परफार्ट है अश्फाक के पास अब अभी तक जित्ति जानकारी हुई है तीस से उपर मुकदमे रेजिस्टर्ट हैं उसके उपर और वहां पर भी स्नाचिंग और इस तरीके के गटना ग्रिली और शेक्तुर में करता है मैं इनके और साथ ही कोई इनके साथ से बीजब और इक और गिरफ्तारी उफिसके बाद उसके और पता पड़ेगा वह चौछ साथ ही कौन था